तो प्रभास की Kalki 2898 AD film box office पर शानदार कलेक्शन कर पाई थी। इस फिल्म के साथ प्रभास ग्रेटेस्ट कमबैक कर चुके हैं। तो आज हम प्रभास की आने वाली फिल्मों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। इस लिस्ट में मैंने कोई भी छोटी मोटी फिल्मों को ऐड नहीं किया है, उसी फिल्मों को ऐड किया है जो कि बॉक्स ऑफिस पर भवंदर लाने वाली है, बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड को तोड़ने वाली है। तो एक भी फिल्मों को मिस मत करना। तो चलिए लाइक का बटन दबा दीजिए अगर आप प्रभास के फैन हो। तो शुरू करते हैं। नंबर वन पर है स्पिरिट, जिस फिल्म को को संदीप रेड्डी वंगा डायरेक्शन देने वाले हैं, जिनकी आखिरी मूवी एनिमल एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रही है। 900 करोड़ प्लस का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करके ये फिल्म प्रभास की करियर की 25वीं फिल्म होगी। फिल्म के अंदर प्रभास एक सिंसियर कॉप का रोल प्ले कर रहे हैं। फिल्म का बजट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग 400 करोड़ प्लस होगा। ये फिल्म 2025 तक आने वाली है। फिल्म टोटल आठ भाषाओं में रिलीज होने वाली है। प्रभास की most anticipated pan India film को टी सीरीज और भद्रकाली पिक्चर्स मिलकर प्रोड्यूस कर रही हैं। तो क्या ये फिल्म भी एनिमल की तरह दमदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर पाएगी? आप सभी को लिखकर बताना है। नंबर टू पर है एक अनटाइटल्ड फिल्म। ये प्रभास की आने वाली एक period action love story film होगी जो कि दोस्ती प्यार को एक क्लासिक वॉर सेटिंग में दिखाएगी, जिसको बड़े स्केल और बजट पर बनाया जाएगा। फिल्म को टैलेंटेड हनु राघवपुड़ी डायरेक्शन देने वाले हैं, जिनकी last film Sita Ramam box office पर मैसिव हिट रही थी। विशाल चंद्रशेखर इस फिल्म के लिए म्यूजिक स्कोर कर रहे हैं। उन्होंने ऑलरेडी तीन सॉन्ग कंप्लीट कर लिया है। मैत्री मूवी मेकर्स इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रही है, जो कि पैन इंडियन फिल्म पुष्पा को प्रोड्यूस करने के लिए फेमस है। इस फिल्म की शूटिंग जल्दी स्टार्ट होगी। वहीं ये मूवी 2025 के एंड तक देखने को मिलेगी। नंबर थ्री पर है Kalki 2898 AD Part 2। इस फिल्म का पहला पार्ट बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाई थी। कमाल की बात यह है कि Kalki Part 2 के लिए हमको लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि पार्ट टू की शूटिंग 60% कंप्लीट हो चुकी है, 40% शूट बाकी है, ऐसा फिल्म के प्रोड्यूसर अश्विनी दत्त कंफर्म कर चुके हैं। मजेदार पार्ट वन के एंडिंग में भैरवा सुमति को लेकर चले जाता है और कमल हसन सिरम के एक बूंद से ही एकदम शक्तिशाली बन जाते हैं। तो बहुत सारे सवाल ये मूवी छोड़ जाती है, जिसके जवाब हमको इसके आने वाले सिक्वल में पता चलेगा। 40% शूटिंग बाकी है, मतलब ये मूवी 2025 नहीं तो 2026 में आने वाली है। नंबर फोर पर है Rebel Star Prabhas के ब्लॉकबस्टर तमिल डायरेक्टर Lokesh Kanagraj के साथ भी एक बड़ी फिल्म आने वाली है। ये फिल्म Lokesh Kanagraj की करियर की सबसे बड़ी फिल्म होगी, ऐसा लोकी खुद ही कंफर्म कर चुके हैं। ये फिल्म एक high octane action thriller film होगी जिसको Lokesh Kanagraj डायरेक्ट करेंगे। Lokesh Kanagraj के डायरेक्शन में प्रभास को एक नए अवतार में देखना फैंस के लिए एक ट्रीट होने वाला है। दोनों के कोलैबोरेशन से इंडस्ट्री में काफी हाई।
बना हुआ है। Lokesh Kanagraj जो कि कैथी, मास्टर, विक्रम, लियो जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म्स के डायरेक्टर है, ये अपने इंटेंस स्टोरी लाइन और यूनिक डायरेक्शन के लिए जाने जाते हैं। प्रभास जो कि अपनी larger than life screen presence के लिए मशहूर है। ओवरऑल प्रभास और Lokesh Kanagraj की ये फिल्म एक धमाका होने वाली है जो कि बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा सकती है और ऑडियंस को एक ज़बरदस्त सिनेमैटिक एक्सपीरियंस दे सकती है। अगर फिल्म अच्छी बनकर आती है तो ये फिल्म हमको 2025 नहीं तो 2026 तक देखने को मिलेगा सिनेमा घरों में। नंबर फाइव पर है The Raaja Saab. यह फिल्म एक pan India horror comedy film होगी जो कि एक हैवी वीएफएक्स मूवी होगी। इसे सुनकर प्रोड्यूसर ने कहा है कि फिल्म में हॉरर, कॉमेडी और रोमांस सब कुछ देखने को मिलेगा। यह फिल्म सुपरस्टार रजनीकांत की चंद्रमुखी टाइप की होगी। इस फिल्म में प्रभास मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। उनके साथ निधि अग्रवाल, मालविका मोहनन और रिद्धि कुमार को फीमेल लीड में देखने को मिलेंगे। फिल्म को मारुति डायरेक्ट कर रहे हैं जो कुछ अच्छी कमर्शियल मूवी को पहले ही डायरेक्ट कर चुके हैं। राजा साहब फिल्म में प्रभास एक्शन नहीं बल्कि पूरी मज़ेदार कॉमेडी के साथ नजर आएंगे। और हाँ, फिल्म की रिलीज की बात करें तो यह फिल्म इस साल दिसंबर के महीने में नहीं तो बल्कि संक्रांति 2025 पर रिलीज होगी पैन इंडिया स्केल पर। नंबर सिक्स पे है salaar Part 2 सौर यंगा परवम। ये फिल्म 2023 में आई सुपरहिट फिल्म सालार पार्ट वन का सिक्वल होगी। पार्ट वन का एंड एक क्लिफ हैंगर पर हुआ था, तभी से ऑडियंस इस फिल्म का ज्यादा वेट कर रहे हैं। दो कट्टर दोस्त देवा और वर्धा आखिर कट्टर दुश्मन कैसे बन गए हैं, ये हमें इस फिल्म में जानने को मिलेगा। फिल्म में प्रभास, पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन के साथ ढेर सारे एक्टर दिखाई देंगे। इस फिल्म के अंदर हमको और भी ज्यादा खून खराबा देखने को मिलेगा। तो क्या ये फिल्म 1000 करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर पाएगी? क्योंकि पार्ट वन नहीं कर पाई थी, सभी को उम्मीद था कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 1000 करोड़ कर लेगी, लेकिन नहीं कर पाई थी। तो क्या salaar 2 कर पाएगी? ये आप सभी को येस और नो करके बताना है। ये फिल्म अगले साल दिसंबर तक आने वाली है। नंबर सेवन पर है बाहुबली थ्री। बाहुबली फ्रेंचाइज की पिछली दोनों फिल्में बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही थी। एस एस राजामौली कंफर्म कर चुके हैं कि बाहुबली थ्री डेफिनेटली बनेगी। मुझे पता है कि वो झूठ बोल रहे थे, मजाक कर रहे थे। अगर इस फिल्म का थर्ड पार्ट बनता है तो बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड टूट जाएंगे। ये एकलौती इंडियन फिल्म है जो कि दंगल का रिकॉर्ड आराम से ब्रेक कर सकती है। अगर गदर बॉर्डर जैसी iconic all time blockbuster film का सिक्वल बन सकता है तो इस फिल्म का भी सिक्वल हमको फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। तो ये थी प्रभास की आने वाली कुछ फिल्म है जो कि बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है। तो आप लोग किस फिल्म का वेट कर रहे हो, आप सभी को लिखकर बताना है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।